कैसी होगी, कैसे खाएंगे, कैसे असर करेगी ये बताने से पहले इस दवा को तयार करने वालों के बारे में जान लीजे जिसने ये दवा बनाई है वो आप तक देश के लिए फाइटर जट भी बनाते हैं टैंक और मिसाइल भी बनाते हैं यह था वार DRDO की लग, Institute of Nuclear Medicine and Alert Sciences यानि I.N. से कोई उल्टा असर तो नहीं पड़ेगा इस development और ट्रायल को समझे जिस से इस दवा पर यकीन होगा CCMB Hyderabad में हमने पहला एक्सपेरिमेंट इसमें किया था जिसमें की वाइरस के ऊपर 2DG का इफेक्ट जिसको 2D Oxid Glucose भी कहते हैं इसका इफेक्ट हमने study किया था और इसमें हमें बहुत अच्छे रिजर्ट्स मिले थे इसमें की बहुत अच्छे हमारे को इसके रिजर्ट्स मिले थे लाज़ प्रपोर्शन आप पेशेंट्स आर कमिंग आउट ऑफ अक्सिजन मच फास्ट्स को मन्सूरी दी गई देखिए यह जो जवा है यह हम ओपिदी बैसस पे पेशेंट को दे सकते हैं इसका मतलब यह एक एंटी बॉडी का कोक्टेल है जो अर्ली स्टेजिस टु मॉडवेट के सी में दे सकते हैं इंट्रवीनस नी देते हैं माईल टु मॉडवेट के स्में इससे यह हॉस्पिकलाइज़ेशन से बच जाते हैं प्रोग्रेस नहीं होंगे फ्लॉरी कोविट के सिम्टम्स नहीं आएंगे पेशन्स हॉस्पिकलाइज़ेशन से बच जाएंगे पेशन्स कोविट के कॉम्टिकेशन से बच जाएंगे उसमें एक गेमचेंज़ा हो जाता है इसके पहले तो क्या होता था, पेशन थोड़ा सी चीज़ हो जाओ, ऑक्सिजिन दो, येस, इंफ्रमेशन हो जाता है, सीरोई दे दो, वेंटिलेसर पे जाएगा, ये अर्ली स्टेजिस में दो है, तो, आपकी पूरी बात को बहुत गोर से सुनियेगा, क्योंकि इस दवा को बनाने में उनकी भी बहुत बड़ी भूमिका है, इस दवा की प्रियोग विधी में बहुत आसान है, और ये पाउडर के फार्म में आती है, जिसको पानी में घोल के और पेशन्स को आराम से दिया जा सकता है, और ये दवा सुबह और शाम दो डोस पेशन्स को दी जाएग जो हमारे क्लिनिकल ट्राइज में जो रिजल्ट हमें मिले है, ये दवा पाउडर के रूप में होगी, इसे पानी में घोल कर पिया जाएगा, इसलिए ये बात भी समझनी होगी, कि अगर ये दवा पाउडर या ट्रबलेट फार्म में होगी, तो इसे ग्लुकोस की तरह ले मरीज के लिए आसान हो जाएगा,